Hello guys, welcome to widely study. Guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको वायुमंडल की परतों संबंधित जितने भी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो को। वायुमंडल को तापमान के अनुसार पांच परतों में बांटा गया है। तो कौन कौन सी पांच परतें हैं उन्हें देख लेते हैं। बाह्य मंडल, ayan mandal, मध्य मंडल, samtap mandal और chob mandal. दोस्तों इनके इंग्लिश में भी नाम ध्यान रखने हैं क्योंकि जो क्वेश्चन आता है वो इंग्लिश में ही पूछा जाता है। तो इनके इंग्लिश में क्या क्या नाम है? Exosphere, ionosphere, mesosphere, stratosphere, troposphere. तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इनके इंग्लिश के नाम आपको जरूर ध्यान रखने हैं क्योंकि दोस्तों यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है वो इंग्लिश में ही बनता है। और दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर इसका बाह्य मंडल को अन्य किस किस नाम से जानते हैं। तो मैंने यहाँ पर चारों नाम लिख दिए हैं। पहला नाम इसका क्या है? बाह्य मंडल। और इसका दूसरा नाम क्या लिखा जाता है? बहिर्मंडल के नाम से भी ये लिखा हुआ आ जाता है। और इसका इंग्लिश में जो नाम है एक्सोस्फीयर, और कहीं कहीं इसका नाम दोस्तों थर्मोस्फीयर के नाम से भी ये देखने को मिल जाता है। तो ये चारों नाम आपको ध्यान रखने हैं। ऐसे ही दोस्तों chob mandal के भी चार नाम लिखे हुए आ जाते हैं। मैंने इनको चारों को एक साथ लिख दिया है, जैसे कि chob mandal, परिवर्तन मंडल के नाम से भी ये भी देखा गया है, संवहन मंडल भी इसे ही कहा जाता है, और ट्रोपोस्फीयर के नाम से भी chob mandal को जाना जाता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों पहले chob mandal परत के बारे में। तो इसका पहला पॉइंट है दोस्तों, वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? तो वह है chob mandal. और दोस्तों मौसम संबंधित जितने भी सारी घटनाएं होती हैं वो कहाँ पर होती हैं? तो वो chob mandal में ही होती हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, मौसम संबंधित जितने भी सारे जो घटनाएं होती हैं वो chob mandal में ही होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, बादल भी chob mandal में ही पाए जाते हैं। तो दोस्तों ये जो बादल होते हैं वो chob mandal परत में ही पाए जाते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है, पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व chob mandal परत में ही पाया जाता है, ठीक है। जो वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व दोस्तों वो chob mandal परत में ही पाया जाता है। और बात करें यहाँ पर chob mandal परत की जो धरातल से ऊंचाई कितनी है, तो वो जीरो से अठारह किलोमीटर तक है, ठीक है। अगर हम पृथ्वी की सतह से अठारह किलोमीटर ऊपर तक चले जाएँ तो वो chob mandal परत में हम चले जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेट नोट पॉइंट पढ़ लेते हैं दोस्तों। ग्रीष्म ऋतु में chob mandal परत की ऊंचाई में वृद्धि होती है, तो ये आपको ध्यान रखना है। जब ग्रीष्म ऋतु आ जाती है दोस्तों तो जो chob mandal की परत है उसकी ऊंचाई में क्या हो जाती है दोस्तों? वृद्धि हो जाती है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट परत का नाम है samtap mandal. तो ये इसके बारे में पढ़ लेते हैं दोस्तों। वायुमंडल की दूसरी परत है ये दोस्तों samtap mandal. और samtap mandal में दोस्तों ओजोन परत पाई जाती है जो कि सूरज से आने वाली पराबैंगनी किरणों से हमें क्या करती है? रक्षा करती है, इसलिए इसे पृथ्वी का सुरक्षा कवच के नाम से इसे जाना जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। यहाँ से क्वेश्चन जो बनता है वो ये बनता है कि ओजोन परत किस वायुमंडल की किस परत में पाई जाती है, तो ये आपको ध्यान रखना है। samtap mandal में दोस्तों ओजोन परत पाई जाती है जो कि पराबैंगनी किरणों से ये रक्षा करती है, ठीक है।
नेक्स्ट है, ओजोन परत को नष्ट करने वाली गैस कौन सी है? तो वह है सी एफ सी। अगर इसका पूर्ण नाम की बात कर लें तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। और ये सी एफ सी गैस जो है किससे निकलती है? तो जो ए सी और रेफ्रिजरेटर जो होते हैं इनसे दोस्तों ये सी एफ सी गैस निकलती है और यही ओजोन परत का क्षय करती है, ठीक है। तो इतना आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, ओजोन परत की जो मोटाई है, ओजोन परत की जो मोटाई है दोस्तों उसे किस में मापते हैं? तो उसे डोबसन इकाई में मापा जाता है। किसमें? डोबसन इकाई में दोस्तों ओजोन परत को मापा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, वायुयान तथा जेट विमान samtap mandal में ही पाए जाते हैं या samtap mandal में ही उड़ाए जाते हैं। दोस्तों जो वायुयान है और जो जेट विमान है वो samtap mandal में ही उड़ाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो samtap mandal है दोस्तों उसका तापमान क्या रहता है? समान रहता है, ठीक है। वहाँ पर तापमान में कमी या वृद्धि नहीं होती, इसलिए इस, इस मंडल में ही दोस्तों वायुयान और जेट विमान उड़ाए जाते हैं, ठीक है। तो इतना आपको ध्यान रखना है। बात करें इसकी मोटाई कितनी है, तो इसकी मोटाई है 50 किलोमीटर, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, samtap mandal में मौसम संबंधित घटनाएं नहीं होती हैं। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया जो मौसम संबंधित घटनाएं दोस्तों वो कहाँ होती हैं? chob mandal में होती हैं, ठीक है। तो ये थी दूसरी परत। नेक्स्ट आ जाते हैं मध्य मंडल। ये तीसरी परत परत है दोस्तों। मध्य मंडल के बारे में पढ़ लेते हैं। मध्य मंडल वायुमंडल की है परत उल्का पिंडों को पृथ्वी तक आने नहीं देती है। जो दोस्तों उल्का पिंड आते हैं पृथ्वी की ओर, तो ये मध्यमंडल जो परत होती है इन्हें रास्ते में ही क्या कर देती है? नष्ट कर देती है उल्का पिंडों को, ठीक है दोस्तों। बात करें इसकी परत की मोटाई कितनी है, तो ये 80 किलोमीटर तक इसकी मोटाई है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं ayan mandal. ayan mandal के बारे में पढ़ लेते हैं। इसमें विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। ayan mandal में विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं। ayan mandal में रेडियो तरंगें परिवर्तित होती रहती हैं। और दोस्तों जो सैटेलाइट हैं, रडार, टेलीविज़न, संचार उपग्रह, वो इसी मंडल में स्थापित किए जाते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है दोस्तों। ये सैटेलाइट जो छोड़ी जाती हैं इसरो, नासा इनके द्वारा, तो ये ayan mandal में ही स्थापित की जाती हैं, ठीक है। और बात कर ले इसकी मोटाई की, तो वो 80 से 640 किलोमीटर तक इसकी याद दोस्तों ayan mandal की मोटाई है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आ जाते हैं पांचवी परत कौन सी है, तो वह बाह्य मंडल। बात करें दोस्तों इसकी कोई निश्चित सीमा नहीं है बाह्य मंडल की, ठीक है। और इसमें दोस्तों कौन कौन सी गैसें पाई जाती हैं? हाइड्रोजन और हीलियम गैसें इस परत में पाई जाती हैं। कौन सी? वायुमंडल, बाह्य मंडल में, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट है, वायुमंडल की किस परत में ग्रीन हाउस गैस प्रभाव सर्वाधिक होता है? तो दोस्तों chob mandal जो परत है दोस्तों उसमें ग्रीन हाउस प्रभाव जो है सर्वाधिक होता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आ जाते हैं दोस्तों वायुमंडल में पाई जाने वाली गैसें। तो बात करें दोस्तों सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है वायुमंडल में, तो वो पाई जाती है दोस्तों नाइट्रोजन। कितनी प्रतिशत पाई जाती है? तो ये अठहत्तर प्रतिशत पाई जाती है। कितनी? अठहत्तर पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत दोस्तों ये नाइट्रोजन गैस पाई जाती है वायुमंडल में, ठीक है। बात करें दूसरी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस कौन सी है, तो वह है ऑक्सीजन, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको ध्यान रखना, ऑक्सीजन गैस जो है दूसरी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली गैस है वायुमंडल में। कितनी पाई जाती है? लगभग 20 से 21 प्रतिशत ये मात्रा में पाई जाती है वायुमंडल में। और बात करें दोस्तों लगभग एक प्रतिशत मात्रा में कौन कौन सी गैसें पाई जाती हैं? तो वो हीलियम हो गई, नियॉन हो गई, आर्गन, जीनॉन, क्रिप्टॉन, हाइड्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड, ये बहुत कम मात्रा में पाई जाती हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर नोट पॉइंट भी पढ़ लेते हैं दोस्तों। वायुमंडल में लगभग एक प्रतिशत मात्रा में अक्रिय गैसें पाई जाती हैं। दोस्तों अक्रिय गैसें कौन कौन सी होती हैं? तो यहाँ पर मैंने बता भी दिया, नियॉन, आर्गन, जीनॉन, क्रिप्टॉन, ये सब क्या अक्रिय गैसें हैं। ठीक है, तो इतना आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है, वायुमंडलीय दाब को किसमें मापते हैं हम? तो ये बैरोमीटर में मापते हैं दोस्तों वायुमंडलीय दाब को। और दोस्तों बात कर लें, जब बैरोमीटर पैमाने का मान अत्यधिक तेजी के साथ नीचे गिरे तब क्या दोस्तों आंधी या तूफान आने की क्या होती है, संभावना होती है। दोस्तों यहाँ पर वर्षा की जगह क्या कर लेंगे, आंधी कर लेंगे। आंधी या तूफान आने की क्या होती है, संभावना होती है जब बैरोमीटर पैमाने का मान अत्यधिक तेजी के साथ नीचे गिरे। और दोस्तों जब धीरे धीरे नीचे आए तब वर्षा होने की संभावना होती है। जब बैरोमीटर पैमाने का मान जब धीरे धीरे नीचे की ओर आए तब वर्षा होने की संभावना होती है।
और दोस्तों जब।
जब बैरोमीटर पैमाने का मान धीरे धीरे ऊपर की ओर बढ़े तब मौसम साफ होने की संभावना होती है। ठीक है दोस्तों, तो ये थे वायुमंडल की परतों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें तथा चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि ऐसी क्लास नोट वीडियो आपको सबसे पहले हमारे इस चैनल के माध्यम से मिलें। लास्ट तक देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।